नमस्कार दोस्तों, पैंतालीस कंपनियों का डिविडेंड न्यूज लगा रहा हूं, उसके साथ साथ वेदांता की एक छोटी सी खबर लगा रहा हूं, लेकिन यह खबर वेदांता की बहुत बड़ी खबर है। दोस्तों पूरी जानकारी आपको दी जाएगी, लेकिन उससे पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और अगर चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए। पहली कंपनी का नाम ए बी बी इंडिया है। इसकी करंट मार्केट प्राइस चार हज़ार आठ सौ तैंतीस रुपया प्रति शेयर है। इसने अपनी डिविडेंड की मीटिंग बीस जनवरी को रखी है। अगली कंपनी का नाम एच सी एल टेक्नोलॉजीज़ है। इसकी करंट मार्केट प्राइस एक हज़ार चार सौ अट्ठासी रुपया प्रति शेयर है। इसने अपनी डिविडेंड की मीटिंग बारह जनवरी को रखी है और इसके लिए एक्स डेट बीस जनवरी है। अगली कंपनी का नाम आई ओ सी है। आई ओ सी की करंट मार्केट प्राइस एक सौ बाईस रुपया प्रति शेयर है। आई ओ सी के लिए एक सौ उनचास रुपया का टारगेट दिया गया है, जो कि टारगेट आनंद राठी के द्वारा दिया गया है। अगली कंपनी का नाम एशियन पेंट्स है। इसकी करंट मार्केट प्राइस तीन हज़ार तीन सौ ग्यारह रुपया प्रति शेयर है। इसकी क्वार्टर थ्री रिजल्ट की मीटिंग सत्रह जनवरी को रखी गई है। नेक्स्ट कंपनी का नाम एन एम डी सी है। इसकी करंट मार्केट प्राइस एक सौ चौरानवे रुपया प्रति शेयर है। मोतीलाल ओसवाल, जो कि एक बहुत ही बड़ी ब्रोकरेज फर्म है, उसने इसके लिए टारगेट दो सौ दस रुपया का दिया है। नेक्स्ट कंपनी टाटा स्टील है। टाटा स्टील की करंट मार्केट प्राइस एक सौ पैंतीस रुपया प्रति शेयर है। इसके लिए टारगेट एक सौ पचास रुपया का दिया गया है, जो कि टारगेट जे एम फाइनेंशियल के द्वारा दिया गया है। नेक्स्ट कंपनी कोचिन शिपयार्ड है। इसकी करंट मार्केट प्राइस एक हज़ार दो सौ पचपन रुपया प्रति शेयर है। यह स्टॉक स्प्लिट करेगी एक अनुपात दो की रेशियो में। इसकी एक्स डेट दस जनवरी है। नेक्स्ट कंपनी कैनफिन होम है। इसकी करंट मार्केट प्राइस सात सौ अट्ठासी रुपया प्रति शेयर है। इसने अपनी डिविडेंड की मीटिंग बाईस दिसंबर को रखी है। नेक्स्ट कंपनी का नाम ईशान इंटरनेशनल है। इसकी करंट मार्केट प्राइस बेरासी रुपया प्रति शेयर है। यह स्टॉक बोनस देने वाली है एक अनुपात दो की रेशियो में, मतलब दो शेयर पर एक शेयर फ्री मिलेगा। इसकी एक डेट अपकमिंग है। ईशान इंटरनेशनल स्प्लिट भी करने वाली है। यह स्प्लिट करेगी एक अनुपात दस की रेशियो में, मतलब आपका एक शेयर दस शेयर में कन्वर्ट हो जाएगा। इसकी एक्स डेट अपकमिंग है। नेक्स्ट कंपनी का नाम एक्जिटा कॉटन है। इसकी करंट मार्केट प्राइस चालीस रुपया प्रति शेयर है।
यह बोनस देगी एक अनुपात तीन के रेशियो में, मतलब तीन शेयर पर आपको एक शेयर फ्री मिलेंगे। एक्स डेट पच्चीस दिसंबर है। Next company R Satyam international है। इसकी करेंट मार्केट प्राइस पाँच सौ ग्यारह रुपया प्रति शेयर है। यह छः रुपया अस्सी पैसा प्रति शेयर डिविडेंड देगी। इसकी एक्स डेट बाईस दिसंबर है। नेक्स्ट कंपनी कॉन्नोर है। इसकी करेंट मार्केट प्राइस आठ सौ बयालीस रुपया प्रति शेयर है। इसने अपनी डिविडेंड की मीटिंग चौबीस जनवरी को रखी है। अगली कंपनी का नाम कनानी इंडस्ट्रीज़ है। इसकी करेंट मार्केट प्राइस आठ रुपया सत्तर पैसा है। यह स्टॉक बोनस देने वाली है एक अनुपात एक की रेशियो में, मतलब एक शेयर पर एक शेयर फ्री मिलेंगे। एक्स डेट अपकमिंग है। नेक्स्ट कंपनी केशोराम इंडस्ट्रीज़ है। इसकी करेंट मार्केट प्राइस एक सौ चौवालीस रुपया प्रति शेयर है। यह मर्जर करेगी अल्ट्राटेक के साथ में बावन अनुपात एक की रेशियो में। इसकी एक्स डेट अपकमिंग है। नेक्स्ट कंपनी सार्थक मेटल है। इसकी करेंट मार्केट प्राइस दो सौ चौवालीस रुपया प्रति शेयर है। यह एक रुपया प्रति शेयर डिविडेंड देगी और इसकी एक्स डेट बाईस दिसंबर है। नेक्स्ट कंपनी का नाम पॉल मर्चेंट है। इसकी करेंट मार्केट प्राइस तीन हज़ार सात सौ पचपन रुपया प्रति शेयर है। इसने अपनी बोनस की मीटिंग बीस दिसंबर को रखी है। नेक्स्ट कंपनी का नाम कफोर्ज है। कफोर्ज की करंट मार्केट प्राइस पाँच हज़ार सात सौ रुपया प्रति शेयर है। इसने अपनी dividend plus quarter three result की मीटिंग बाईस जनवरी को रखी है। नेक्स्ट कंपनी का नाम पॉल मर्चेंट है। पॉल मर्चेंट की करंट मार्केट प्राइस तीन हज़ार सात सौ पचपन रुपया प्रति शेयर है। इसने अपनी बोनस की मीटिंग बीस दिसंबर को रखी है। नेक्स्ट कंपनी का नाम सार्थक मेटल है। इसकी करंट मार्केट प्राइस दो सौ चौवालीस रुपया प्रति शेयर है। यह एक रुपया प्रति शेयर डिविडेंड देगी और इसकी एक्स डेट बाईस दिसंबर है। नेक्स्ट कंपनी का नाम एम लक्ष्मी इंडस्ट्रीज़ है। इसकी करंट मार्केट प्राइस पंचानवे पैसा प्रति शेयर है। यह बोनस देगी एक अनुपात पचास के रेशियो में, मतलब आ, अगर आपके पास पचास शेयर हैं तो एक शेयर फ्री मिलेंगे। Ex date upcoming. Next company Standard Capital है। इसकी करंट मार्केट प्राइस पैंसठ रुपया प्रति शेयर है। यह स्प्लिट करेगी एक अनुपात दस की रेशियो में, मतलब आपके एक शेयर दस शेयर में कन्वर्ट हो जाएंगे। एक्स डेट उनतीस दिसंबर। नेक्स्ट कंपनी स्टैंडर्ड कैपिटल ही है।
यह बोनस भी देने वाली है दो अनुपात एक की रेशियो में। इसकी एक्स डेट उनतीस दिसंबर है। नेक्स्ट कंपनी का नाम एम के एग्जिम इंडिया है। इसकी करंट मार्केट प्राइस एक सौ सत्ताईस रुपया प्रति शेयर है। यह बोनस देगी एक अनुपात दो की रेशियो में और इसकी एक्स डेट अपकमिंग है। नेक्स्ट कंपनी का नाम पॉल मर्चेंट है। इसकी करंट मार्केट प्राइस तीन हज़ार दो सौ रुपया प्रति शेयर है। यह बोनस देगी दो अनुपात एक की रेशियो में, मतलब एक शेयर पर दो शेयर फ्री मिलेंगे। एक्स डेट अठारह दिसंबर है। नेक्स्ट कंपनी टाटा स्टील है। इसकी करंट मार्केट प्राइस एक सौ तीस रुपया प्रति शेयर है। इसके लिए टारगेट एक सौ पचास रुपया का बॉब कैपिटल ने दिया है। अगली कंपनी का नाम वेदांता है। वेदांता की करंट मार्केट प्राइस दो सौ पचपन रुपया प्रति शेयर है। इसने अपनी डिविडेंड की मीटिंग अठारह दिसंबर को रखी है। नेक्स्ट कंपनी का नाम इन्फोसिस है। इन्फोसिस की करंट मार्केट प्राइस एक हज़ार पाँच सौ चार रुपया प्रति शेयर है। इसने अपनी क्वार्टर थ्री रिजल्ट की मीटिंग दस जनवरी को रखी है। अब वेदांता की न्यूज। वेदांता के प्रवर्तकों ने सहायक कंपनियों के माध्यम से पूरी इक्विटी हिस्सेदारी गिरवी रखी है। बहुत बड़ी खबर है दोस्तों। अनिल अग्रवाल के नेतृत्व वाली वेदांता रिसोर्सेस ने सहायक कंपनियों Twin Star Holdings, Finsider International और अधिक के माध्यम से अपने वेदांता इक्विटी शेयरों पर कब्जा कर लिया है, जिसमें सूचीबद्ध इकाई का चौंसठ प्रतिशत हिस्सा शामिल है। मेडिसन पैसिफिक ट्रस्ट वेदांता के प्रमोटर समूह की कंपनी द्वारा गिरवी रखी गई इन होल्डिंग्स की देखरेख करता है, जिसे एक्सिस ट्रस्टी सर्विसेज द्वारा भारतीय एजेंट के रूप में सुविधा प्रदान की जाती है, जैसा कि कंपनी ने कहा है। अनिल अग्रवाल की नेतृत्व वाली वेदांता रिसोर्सेस ने अपनी प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष सहायक कंपनियों ट्विन स्टार होल्डिंग्स द्वारा रखे गए वेदांता के लगभग पूरे इक्विटी शेयरों पर बोझ पैदा किया है। Finsider International, Welter Trading, Vedanta Holdings Mauritius, Vedanta Holdings Mauritius two और वेदांता नीदरलैंड इन्वेस्टमेंट बीवी प्रवर्तक समूह की कंपनियों के पास सूचीबद्ध इकाई वेदांता का चौंसठ प्रतिशत हिस्सा है। होल्डिंग्स को मेडिसन पैसिफिक ट्रस्टी के पास गिरवी रखा गया है। कंपनी ने कहा है कि एक्सिस ट्रस्टी सर्विसेज को इस सुविधा के लिए भारतीय एजेंट के रूप में नियुक्त किया गया था।